हेलो बच्चों, मैं Deependra Singh आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Radhey Study Hub में स्वागत करता हूं। देखो बात करते हैं इसमें वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल की। देखो वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल जैसे कि ये वृत्त दे रहा है और वृत्त की त्रिज्या है स्मॉल आर, वृत्त की त्रिज्या दे रहा है स्मॉल आर, अर्थात वृत्त में बात करें तो इसकी जो त्रिज्या है रेडियस वो दे रहा है कितनी, आर के बराबर। इसके बाद इसके हम लोग क्षेत्रफल की बात करें तो देखो पहले बात करते हैं इसके व्यास की। व्यास जो होता है वो होता है डी डायमीटर और ये बराबर होता है टू आर के। क्यों होता है ऐसे समझो, ये हो गया व्यास केंद्र से होकर गुजरने वाली सबसे बड़ी जीवा की लंबाई, ये हो गया केंद्र इसका सेंटर, ओ से डिनोट कर दो, तो आर ये हो गई त्रिज्या और आर ये हो गई त्रिज्या। वृत्त के केंद्र से उसकी परिधि, ये क्या है परिधि, तो परिधि तक की दूरी जो होती है वो होती है त्रिज्या। तो ये इधर परिधि तक की केंद्र से दूरी हो गई आर, इधर हो गई आर, तो दोनों मिला के हो गए टू आर, तो व्यास हो गया टू आर। फिर वृत्त की बात करें परिधि की, तो जो परिधि होती है वो होती है टू पाई आर, और परिधि क्या है, ये पूरी लंबाई, ये हो गई। इसके बाद बात करते हैं परिधि हो गई, इसके बाद इसके क्षेत्रफल की, एरिया की। तो जो क्षेत्रफल होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर, इसको सी से प्रदर्शित करेंगे, इसको ए से। सी मतलब सरकमफ्रेंस और ए मतलब एरिया। ये हो गया। देखो ये क्या है, पूरा यहाँ से ऐसे चले तो ये पूरा घूम के यहाँ से यहाँ तक आ गए, मतलब इस पूरे क्षेत्र का क्षेत्रफल, पूरे इस भाग का क्षेत्रफल हो गया। तो पूरा जैसे हम ऐसे हैं और पूरा घूम के यहाँ तक आ जाएंगे तो पूरा जो हो जाएगा वो कितने अंश का कोण होगा, 360 अंश का। यदि आपको इस प्रकार दे दे ऐसे और इसमें कह दे कि ये थीटा कोण बनता है, इसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए इस वाले भाग का, इसका क्षेत्रफल आपको निकालना है। तो जब इसके क्षेत्रफल की हम लोग बात करेंगे तो जैसे पूरे 360 अंश का थीटा था, तो थीटा कोण द्वारा वृत्त के केंद्र पर आंतरित कोण, तो जब थीटा कोण द्वारा, कोण द्वारा वृत्त के केंद्र पर आंतरित कोण, इसके हम लोग बात करेंगे कोण की, तो फार्मूला होगा पाई आर स्क्वायर थीटा बटे तीन सौ साठ। ये केवल इतना भाग है। अगर अच्छा पूरे भाग का कहेगा तो यहाँ पे क्या रखेंगे तीन सौ साठ, और तीन सौ साठ यहाँ रखें, तीन सौ साठ से तीन सौ साठ कैंसिल हो जाएगा तो यही आ जाएगा। और थीटा कोण द्वारा बने चाप की लंबाई या परिधि की लंबाई, थीटा ये एक फार्मूला हो गया, थीटा कोण द्वारा वृत्त के केंद्र या वृत्त के चाप की लंबाई, चाप की लंबाई। अच्छा इसी को देखो याद रखना, ये जो क्षेत्रफल आया है इसी क्षेत्रफल को हम लोग बोलेंगे त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल, त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल, ये होगा त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल। चाप की जो लंबाई होगी वो क्या होगी, वो थी टू पाई आर, तो ये हो जाएगी two pi r theta upon तीन सौ साठ, ये हो जाएगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूले हैं, सूत्र हैं जिनका इस चैप्टर में प्रयोग होगा वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल में, और जिन फार्मूलों की आपको आवश्यकता होगी उनको हम बीच में बताते रहेंगे। तो इसको आप लोग नोट कर लीजिए और इससे रिलेटेड हम बात करते हैं अब प्रश्न की। तो फर्स्ट नंबर प्रश्न हम लोग देखते हैं कि मनोहर रे की बुक में जो ट्वेल्व पॉइंट वन चैप्टर है उसमें आपसे क्या कह रहा है पहला प्रश्न। देखो फर्स्ट नंबर प्रश्न, प्रश्न संख्या एक, नंबर एक में कह रहा है दो वृत्तों की त्रिज्याएं क्रमशः आठ सेमी और छः सेंटीमीटर हैं, वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल इन वृत्तों के क्षेत्रफलों के योग के बराबर है। तो पहले वृत्त की त्रिज्या आर वन जो दे रहा है आठ सेंटीमीटर, पहले वृत्त की त्रिज्या आर वन जो दे रहा है वो दे रहा है आठ सेंटीमीटर, और दूसरे वृत्त की त्रिज्या, दूसरे वृत्त की त्रिज्या इसको जो दे रहा है are to जो दे रहा है वो दे रहा है छः सेंटीमीटर। आपसे कह रहा है कि उस वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जो इन दोनों के क्षेत्रफलों के योग के बराबर हो। मतलब वृत्त का जो क्षेत्रफल है, वृत्त का एक वृत्त है जिसका क्षेत्रफल क्या है, इन दोनों के क्षेत्रफलों के योग के बराबर है। तो क्या होगा, पहले वृत्त का क्षेत्रफल ए वन और दूसरे वृत्त का क्षेत्रफल ए टू, इनके योग के बराबर है, ये हो गया ए।
यदि हम इसकी त्रिज्या मान लें दूसरे वाले की आर, तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा? पाई आर स्क्वायर, क्योंकि वृत्त का क्षेत्रफल आपने पढ़ा है पाई आर स्क्वायर. अच्छा, इस पहले वृत्त का क्षेत्रफल निकालेंगे तो इसका होगा पाई आर स्क्वायर, लेकिन आर की जगह इसमें क्या दे रहा है? आर वन दे रहा है, तो यह हो जाएगा आर वन का स्क्वायर। ए टू की जगह पे रखेंगे क्या हो जाएगा? पाई are to का स्क्वायर, यह हो जाएगा। ये हो गया पाई आर स्क्वायर, इसमें हम लोगों ने पाई कॉमन लिया, R one square plus R two square, pi से पाई कैंसिल, ये आ जाएगा आर स्क्वायर. आर वन की वैल्यू रखेंगे, आर वन का मान दे रहा है आठ, तो ये हो गया आठ का स्क्वायर। Are to की वैल्यू रखेंगे, are to का मान दे रहा है छः, तो ये हो जाएगा छः का स्क्वायर। तो आर स्क्वायर बराबर आठ अट्ठे चौंसठ और छः का गुणा करेंगे छत्तीस, आर स्क्वायर बराबर एक गुणा जोड़ेंगे आएगा सौ, तो आर स्क्वायर बराबर बच्चों हो जाएगा ये दस का स्क्वायर। इसमें देखेंगे दोनों पक्षों की घातें बराबर हैं तो आधार क्या होंगे? बराबर होंगे, अर्थात आर बराबर जो आएगा वो दस सेंटीमीटर आ जाएगा। तो इस वृत्त की जो त्रिज्या होगी, जिस वृत्त का क्षेत्रफल इन दोनों के योग के बराबर है, उसकी जो त्रिज्या होगी वो कितनी होगी? दस सेंटीमीटर होगी। ये हो गया इस पहले प्रश्न का उत्तर। इसके बाद देखो, इसको नोट कर लीजिए वीडियो को रोक के। हम लोग बात करते हैं सेकेंड नंबर प्रश्न की। प्रश्न संख्या दो। सेकेंड नंबर प्रश्न में आपसे कह रहा है, कह रहा है दो वृत्तों की त्रिज्याएं क्रमशः 19 सेंटीमीटर तथा 9 सेंटीमीटर हैं। इनकी जो त्रिज्याएं दे रहा है, पहले वृत्त की त्रिज्या त्रिज्या जो दे रहा है आर वन बराबर उन्नीस सेंटीमीटर, और जो दूसरे वृत्त की त्रिज्या है, त्रिज्या are to जो दे रहा है वो दे रहा है नौ सेंटीमीटर। इसके बाद आपसे कह रहा है कि उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसकी परिधि इन दोनों वृत्तों की परिधियों के योग के बराबर है। तो वृत्त की जो परिधि है, वृत्त की परिधि इन दोनों वृत्तों की परिधियों के योग के बराबर है, तो इसकी परिधि पहले वृत्त की परिधि प्लस दूसरे वृत्त की परिधि।
परिधि का फार्मूला होता है टू पाई आर. आपको बताया कि जो परिधि होती है वो होती है टू पाई आर. इसकी त्रिज्या हमने आर मान लिया, आ गया। इसकी माना है आर वन तो ये हो जाएगा टू पाई आर वन. इसकी माना है are to तो ये हो जाएगा टू पाई are to. ये आ गया टू पाई आर, इसमें टू पाई कॉमन मिल रहा है तो ये बचेगा आर वन, ये हो जाएगा are to. To पाई से टू पाई कैंसिल हो गया, आर बराबर आर वन रखेंगे उन्नीस, are to रखेंगे नौ, तो आर बराबर हो जाएगा कितना, अट्ठाईस सेंटीमीटर। तो इसका जो आंसर आया वो आ गया अट्ठाईस सेंटीमीटर। ये इसकी त्रिज्या आ गई। क्लियर, नोट कीजिए। देखिए तीन नंबर प्रश्न कह रहा है किसी कार के प्रत्येक पहिए का व्यास, प्रश्न संख्या तीन है। कह रहा है प्रत्येक पहिए का जो व्यास है वो दे रहा है अस्सी सेंटीमीटर। पहिए का व्यास, व्यास बराबर दे रहा है अस्सी सेंटीमीटर प्रत्येक पहिए का। इसके बाद आपसे कह रहा है कि यदि यह कार छाछठ किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है तो कार की जो चाल दे रहा है, कार की चाल, चाल बराबर दे रहा है छाछठ किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, इसके बाद आपसे कह रहा है कि 10 मिनट में प्रत्येक पहिया कितने चक्कर लगाता है, तो पहिए द्वारा लगाए गए चक्करों की संख्या ज्ञात करना है। तो देखो सबसे पहले तो हम ये पता करेंगे कि 10 मिनट में कितनी दूरी जाता है। अच्छा, एक चक्कर में पहिया कितनी दूरी तय करेगा, तो ध्यान से समझिएगा। ये क्या है, इसकी परिधि है। एक चक्कर में यदि यह चलाएगा, यहाँ से चलना चालू करे तो जब लुढ़क के आएगा तो इसी बिंदु पर आने में वो इतनी पूरी दूरी तय करेगा, मतलब अपनी परिधि के बराबर दूरी तय करेगा। तो एक चक्कर में चली गई दूरी, एक चक्कर में पहिए द्वारा चली गई या तय की गई दूरी, की गई दूरी, तो दूरी जो बराबर है वो होता है क्या, तय की गई दूरी बराबर होगी वृत्त की परिधि के या पहिए की परिधि के बराबर पहिए की परिधि, पहिए की परिधि के। अब एक पहिया एक चक्कर में लगाता है, इसकी जो परिधि होती है वो क्या होती है, टू पाई आर, तो ये हो जाएगा टू पाई आर. यहाँ से आर निकालेंगे तो व्यास दे रहा है अस्सी सेंटीमीटर, तो आर बराबर होगा व्यास का आधा मतलब डी बटे दो, तो अस्सी बटे दो आएगा तो बराबर आ जाएगा चालीस सेंटीमीटर।
तो टू इंटू पाई की जगह बाईस बटे सात या पाई बना रहे हैं दो अभी, तो टू पाई इंटू आर की जगह रखेंगे चालीस, तो हो जाएगा चार दूनी आठ, मतलब अस्सी पाई सेंटीमीटर। इतनी दूरी लगाता है एक चक्कर में। अच्छा, दस मिनट में वह कितनी दूर जाएगा पहले तो ये निकाल लो। तो सबसे पहले इसको हम लोग बदलेंगे किलोमीटर प्रति घंटा में। तो कार की चाल निकालना है, कार की चाल बराबर हो गई छाछठ किलोमीटर प्रति घंटा। तो ये छाछठ किलोमीटर प्रति घंटा दे रहा है, इसको हम लोग क्या बदलेंगे, मीटर प्रति सेकंड में। तो मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए हम लोग गुणा करते हैं पाँच बटे अठारह का, इतने मीटर प्रति सेकंड। छः से काटेंगे ग्यारह बार, छः से काटेंगे तीन बार, ग्यारह का पाँच में गुणा करेंगे ग्यारह पचे पचपन और नीचे दे रहा है तीन, इतने मीटर प्रति सेकंड। अब जो समय दे रहा है वो दे रहा है आपको दस मिनट। चाल में समय है सेकंड में, इसमें समय दे रहा है मिनट में, तो इसको भी हम लोग किसमें बदलेंगे, हम लोग बदलेंगे इसको भी किसमें, इसको भी बदल लेंगे हम लोग सेकंड में। तो दस गुणा साठ, एक मिनट में साठ सेकंड, तो इसको मिनट में बदले सेकंड बदलेंगे तो साठ का गुणा कर देंगे तो आ जाएगा छः सौ सेकंड। अच्छा, इसमें जो दूरी दे रहा था मीटर दे रहा था, इसमें दूरी है सेंटीमीटर, तो इसको हम लोग बदलेंगे किसमें, मीटर में। मीटर में जब सेंटीमीटर को बदलते हैं तो हम लोग भाग देते हैं सौ से, सौ से भाग देंगे, इतने मीटर आएगा। जीरो से जीरो कट गया, ये आएगा एट पाई बटे दस मीटर। फिर से समझिए इस प्रश्न को, आपको व्यास दे रहा था, त्रिज्या निकाल ली, कार की चाल दे रहा था, हमसे कह रहा था दस मिनट में ये कितने चक्कर लगाएगा, चक्करों की संख्या पूछ रहा है। तो सबसे पहले हम निकालेंगे कि एक चक्कर में कितनी दूरी तय करता है। तो एक चक्कर में जो तय की गई दूरी होगी वो पहिए की परिधि के बराबर होगी, पहिए के परिधि के बराबर होगी। परिधि जो होती है वो होती है टू पाई आर, या परिमाप भी लिख सकते हैं। Two into pi into R की वैल्यू रखेंगे चालीस थी, चालीस रख दिया, इसको निकाला। ये सेंटीमीटर में था, चाल को हमने कन्वर्ट कर लिया मीटर प्रति सेकंड में, तो इसको मीटर में बदलना पड़ेगा। मीटर में बदलने के लिए हम भाग देंगे सौ से, सौ से भाग दिया तो ये आ गया। चाल जो हमारी दे रहा था किलोमीटर प्रति घंटा में, तो पाँच बटे अठारह का गुणा करके मीटर प्रति सेकंड बदल लिया। इसके बाद समय दे रहा था दस मिनट, तो इसमें दे रहा था समय सेकंड में, तो इसको हम सेकंड बदल लिया। अब निकालेंगे कार द्वारा दस मिनट में तय की गई दूरी। कार द्वारा दस मिनट में तय की गई दूरी, दूरी। जब इसके द्वारा निकालेंगे तय की गई दूरी, दूरी बराबर होता है चाल गुणा समय। चाल निकालेंगे, चाल आपकी दे रहा था पचपन बटे तीन, समय जो दे रहा है वो दे रहा है आपको कितना, छः सौ, तीन से काटेंगे आ जाएगा दो सौ, तो हो जाएगा पचपन गुणा दो सौ मीटर। अब निकालेंगे चक्करों की संख्या, चक्करों की संख्या हो गई तो हो जाएगी कुल दूरी, कुल उसने कितनी दूरी तय की, अपॉन पहिए की परिधि। कुल दूरी जो है वो कितनी है, पचपन गुणा दो सौ, और पहिए की परिधि है, परिधि जो है वो है एट पाई बटे दस, मतलब एक चक्कर में तय की गई दूरी। आठ से इसको काटेंगे, आठ से जब काटेंगे आठ दूनी सोलह, चार बचे आठ पंचालीस, ये दस ऊपर चला जाएगा। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो आएगा पचपन गुणा पच्चीस गुणा ये दस, पच्चीस गुणा दस अपॉन में ये आ जाएगा, इसका मान रखेंगे तो आएगा बाईस बटे सात। ग्यारह से काटेंगे ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह पचे पचपन, दो से काटेंगे दो पंचे दस, सात ऊपर जाएगा, पचम पच्चीस, पच्चीस का पच्चीस में गुणा करेंगे छः सौ पच्चीस गुणा सात, सात का गुणा करेंगे सात पना पैंतीस की पाँच हासिल लगा तीन, सात दूनी चौदह, तीन सत्रह, सात छंग बयालीस और एक हो जाएगा तैंतालीस। तो तैंतालीस सौ पचहत्तर वो चक्कर लगाएगा। कितने मिनट में, दस मिनट में। दस मिनट में उसके द्वारा लगाए गए चक्करों की जो संख्या होगी वो तैंतालीस सौ पचहत्तर होगी। इस प्रकार ये आपका थर्ड नंबर प्रश्न कंप्लीट हो गया। नोट कीजिए। देखो चार नंबर कह रहा है एक वृत्ताकार खेत है, इस खेत के चारों ओर तार लगाना है। कह रहा है बारह रुपये प्रति मीटर की दर से पूरा तार लगाने में बावन सौ अस्सी रुपये की लागत आएगी। ध्यान से समझना, एक वृत्ताकार खेत है, अब तार लगाना है तो तार कहाँ लगाया जाएगा, इस पे, और ये क्या है इसकी वृत्त की परिधि, तो परिधि में तार लगाया जाएगा। ठीक, तो हमने क्या किया कि माना वृत्ताकार खेत की त्रिज्या, खेत की त्रिज्या, इसकी जो त्रिज्या हमने मान ली वो क्या हो गई, आर. अब इसमें कह रहा है क्या लगाना है, तार लगवाना है, तो इसकी जो परिधि होगी या परिमाप, परिधि वो होगी टू पाई आर, मतलब इतने मीटर उसकी क्या हो गई, जहाँ पे तार लगाना है उतने, उतनी जगह हो गई, इस किनारे में लगाना है तो इसकी जगह हो गई टू पाई आर. अब इसका निकालेंगे और कह रहा है तो एक मीटर का खर्च जो है वो प्रति बारह रुपये प्रति मीटर खर्च कह रहा है, तो एक मीटर में तार लगाने का खर्च, लगवाने का खर्च, इसका जो खर्च है वो कितना है, बारह रुपये। और टोटल लगवाना कितनी जगह में है, टू पाई आर मीटर में। तो इतने मीटर में लगवाने, तार लगवाने का जो खर्च आएगा वो कितना हो जाएगा, बारह इंटू, जब एक में इतने गुणा किया तो इस तरफ इतना आया, तो इस तरफ भी हम लोग करेंगे टू पाई आर का गुणा। तो हम लोगों के हिसाब से होना चाहिए खर्च बारह गुणा टू पाई आर, जबकि उसमें जो खर्च दे रहा है वो आपको कितना दे रहा है, वह आपको दे रहा है, कह रहा है बावन सौ अस्सी रुपये। ये हो गया, बारह को ऐसे ही लिखा रहने दिया, दो को ऐसे ही लिखा रहने दिया, पाई का मान बाईस बटे सात रखा, या ऐसा कर लो, पहले क्या करो, ये बाई पाई का मान बाईस बटे सात गुणा आर बराबर बावन सौ अस्सी, बारह और दो इस तरफ गुणा में थे तो इस तरफ आ जाएंगे भाग, इनसे इसमें हम लोग भाग देंगे। तो देखो बारह दूनी कितने, चौबीस, चौबीस से बावन में भाग देंगे तो चौबीस दूनी अड़तालीस, बावन में से अड़तालीस चले गए, बचेंगे कितने, चार, चार इसको दिए अड़तालीस तो फिर हो जाएगा दो बार जाएगा, ये जीरो बचा जीरो, तो आर बराबर इस तरफ आया दो सौ बीस, सात गुणा में था भाग में था तो गुणा में हो गया, बाईस इस तरफ किस में था गुणा में तो इस तरफ भाग में हो गया, बाईस से इसमें भाग देंगे दस बार जाएगा, दस का सात में गुणा करेंगे कितना आ जाएगा सत्तर, तो इसकी जो त्रिज्या आई वो आ गई सत्तर मीटर, सत्तर मीटर इसकी त्रिज्या आ गई। अब इसके बाद कह रहा है कि जीरो दशमलव पाँच जीरो मी-, प्रति मीटर स्क्वायर की दर से जोतता है खेत को, इतने रुपए की दर से जोतता है। बताइए कि खेत को जोतने में कुल कितनी लागत आएगी। तो देखो खेत को जोतने में जोतेगा कौन सा भाग, ये वाला, और ये क्या होगा इसका क्षेत्रफल। तो सबसे पहले हम लोग निकालेंगे खेत का क्षेत्रफल। खेत का जो क्षेत्रफल होगा वो क्या होगा, पाई आर स्क्वायर. पाई क्या मान रखेंगे, पाई का मान है बाईस बटे सात होता है, और आर का मान दे रहा है सत्तर, तो स्क्वायर है तो दो बार हो जाएगा सत्तर, सात से काटेंगे दस बार जाएगा, बाईस सत्ते एक सौ चौवन, और ये दो जीरो है तो दो जीरो, तो इतने मीटर स्क्वायर आ गया क्षेत्रफल। एक मीटर स्क्वायर खेत जुताने का खर्च, एक मीटर स्क्वायर खेत जो जुताने का खर्च है वो आपको दे रहा है जीरो दशमलव फाइव जीरो रुपये। आपको कितना जुताना है? इतने मीटर स्क्वायर, तो अर्थात पंद्रह चार सौ मीटर स्क्वायर, ये पूरा ऐसे ही लिखेंगे खेत जुताने का खर्च, तो जीरो दशमलव फाइव जीरो इंटू ये लिख लेंगे पंद्रह फोर चार डबल जीरो। इसके भाग में कुछ नहीं है तो इसमें भाग लगा देंगे, नीचे एक लिख सकते हैं, दशमलव काटेंगे दो जीरो बढ़ेंगे, पचास से काटेंगे दो बार जाएगा, दो का इसमें भाग देंगे, पंद्रह में भाग देंगे दो सत्ते चौदह, सात बार जाएगा, एक हासिल बचेगा, एक इसको देंगे चौदह तो दो सत्ते चौदह ये भी सात बार जाएगा, दो जीरो बचे तो दो जीरो आ गया। तो टोटल जो खर्च आएगा वो आ जाएगा सतहत्तर सौ रुपये का। तो इसको खेत जुताने का जो खर्च आया वो कितना आ गया? सतहत्तर सौ रुपये। जिसको थोड़ा कम समझ में आया हो तो वीडियो को रिवर्स करके देख लें, नोट कीजिए। देखो पाँच नंबर, पाँच नंबर में कह रहा है एक दौड़ने का मार्ग वलयाकार है जिसकी अंतः परिधि 440 मीटर, बाह्य परिधि 560 मीटर। ध्यान से समझना, वलयाकार या वृत्ताकार समझ लो, वलय और वृत्त एक ही तरीके का होता है। एक ये हो गया और एक ये हो गई बाहरी परिधि। ये मार्ग है, इसकी आपको ये चौड़ाई पूछ रहा है, परिधि दे रहा है दोनों की, अंता भी परिधि दे रहा है और बाह्य परिधि भी दे रहा है। तो हमने क्या किया कि माना बाह्य त्रिज्या, बाह्य त्रिज्या मतलब जो बाहरी त्रिज्या है उसको हम लोगों ने क्या मान लिया, कैपिटल आर, तथा अंता त्रिज्या, अंता त्रिज्या मान ली स्मॉल are. अब दे रहा है अंता परिधि और बाह्य परिधि, तो इससे हम त्रिज्याओं के मान निकालेंगे। दे रहा है बाह्य परिधि या अंता परिधि पहले दे रहा है तो अंता परिधि ले लो। अंता जो परिधि दे रहा है वो आपको दे रहा है कितनी, 440 मीटर। यह दे रहा है आपको अंता परिधि। परिधि बराबर होता है टू पाई आर. अंता कह रहा था तो अंता त्रिज्या लेंगे, बाह्य कहेगा तो बाह्य त्रिज्या लेंगे, और ये बराबर दे रहा है 440 के। टू इंटू पाई का मान बाईस बटे सात, आर हमें ज्ञात करना है 440, बाईस दूनी होते हैं चवालीस, चवालीस इस तरफ गुणा में आए तो इस तरफ भाग में आएगा, भाग में आएगा तो ये इससे कट जाएगा, तो चवालीस एकम चवालीस बचेंगे दस, सात को इस तरफ ले जाएंगे कितना हो जाएगा सत्तर, तो आर बराबर जो आ गया वो आ गया सत्तर मीटर। अब आपसे दे रहा है बाह्य परिधि, बाह्य परिधि जो दे रहा है आपको बाह्य परिधि दे रहा है 506 मीटर। अब बाह्य परिधि लगाएंगे तो परिधि का वही फार्मूला टू पाई आर। अब बाह्य त्रिज्या कितनी दे रहा है, कैपिटल आर, तो इस जगह आर की रखेंगे कैपिटल आर 506 मीटर। टू इंटू पाई का मान बाईस बटे सात और इंटू आर बराबर पाँच सौ छः के। आर इक्वल आ जाएगा पाँच सौ छः गुणा सात भाग में है तो इधर गुणा में, ये दोनों इस तरफ गुणा में है तो इस तरफ भाग में। बाईस से इसमें भाग देंगे, बाईस से भाग देंगे, बाईस दूनी चवालीस, इससे पचास से चवालीस हट गया, बचेंगे छः, छः इसको देंगे छाछठ, बाईस तिया छाछठ, आर इक्वल हो जाएगा। सात का इसमें गुणा करेंगे, जब सात का गुणा करेंगे सात त्रिक इक्कीस और सात दूनी जो आएगा वो आ जाएगा चौदह, पंद्रह और सोलह आ जाएगा। तो इससे जब भाग देंगे तो सात दूनी चौदह और पंद्रह और एक सोलह, सात त्रिक इक्कीस, सात दूनी और अपॉन में दे रहा है दो, दो से भाग देंगे दो अट्ठे सोलह, एक में भाग जाएगा नहीं तो क्या लगा देंगे जीरो, दशमलव लेंगे लगाएंगे तो क्या हो जाएगा दस, तो दो पंचे दस, इतने मीटर। ये जिसको नहीं समझ में आया भाग ऐसे समझ लें, एक सौ इकसठ है, दो से भाग देंगे, दो अट्ठे सोलह, जीरो आ गया, उतारेंगे एक का, एक में दो का भाग जाएगा नहीं, जीरो लगाए, दशमलव लगाएंगे, जीरो लगाएंगे, दशमलव लगाएंगे, एक जीरो बढ़ जाएगा, दो पंचे दस, इस प्रकार कट गया। तो इसका जो आंसर आया इसको भाग देने पर वो अस्सी दशमलव पाँच आया। अब देखो समझिए, ये जो केंद्र है यहाँ से जो बाहर तक की दूरी दे रहा है वो दे रहा है अस्सी दशमलव पाँच इतनी, और ये वाली जो दूरी यहाँ तक की दे रहा है वो दे रहा है सत्तर, इतनी दे रहा है। ये चौड़ाई क्या होगी, यही तो चौड़ाई होगी। ये चौड़ाई किसके बराबर होगी, अगर इस पूरे भाग में से, इस पूरे यहाँ से यहाँ तक की दूरी में से ये वाला हम हटा दें तो ये बचेगा। तो हम निकालेंगे सड़क की या मार्ग की चौड़ाई, मार्ग की चौड़ाई, मार्ग की जब हम लोग चौड़ाई निकालेंगे तो मार्ग की जो चौड़ाई आएगी वो कितनी आएगी, कैपिटल आर में स्मॉल आर घटाएंगे, अर्थात अस्सी दशमलव पाँच में सत्तर घटाएंगे तो अस्सी में सत्तर जाएगा, बचेगा दस, और ये दशमलव पाँच था इतने मीटर। तो दस दशमलव पाँच मीटर जो है वो है सड़क का चौड़ाई। कह रहा है उसका क्षेत्रफल भी ज्ञात कीजिए, इस सड़क का क्षेत्रफल भी ज्ञात करना है। तो क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि इस वाले में इस पूरा यहाँ से यहाँ तक का पूरा क्षेत्रफल ले लें, इस बाहर तक का।
मतलब इस वाली त्रिज्या को लें, अगर बाहर का तो ये बाहर वाले तक का लेंगे तो पूरा आ जाएगा। फिर इसके बाद इस भीतर वाले का क्षेत्रफल हटा दें। जब भीतर वाले का क्षेत्रफल हटा देंगे, इस ब्लैक वाले का, इस वाले का हम लोग हटा दें क्षेत्रफल, तो जब इसका क्षेत्रफल हटा देंगे अर्थात जो बाह्य वृत्त है उसके क्षेत्रफल में से आंतरिक वृत्त के क्षेत्रफल को हटा दें तो केवल क्या आ जाएगा, सड़क की चौड़ाई आ जाएगी। तो इस फिगर को हम रब कर रहे हैं, फिर निकालना है क्षेत्रफल या मार्ग का क्षेत्रफल। निकालेंगे मार्ग का क्षेत्रफल। तो मार्ग का जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है आपका, पाई आर स्क्वायर होता है। तो बाह्य वृत्त का क्षेत्रफल माइनस आंतरिक वृत्त का क्षेत्रफल, पाई कॉमन लेंगे आ जाएगा R square minus small R square. Pi R की जगह जो रखेंगे कैपिटल आर की जगह वो दे रहा है अस्सी दशमलव पाँच, तो ये हो जाएगा अस्सी दशमलव पाँच का स्क्वायर माइनस आर की जगह स्मॉल are की जगह सत्तर, तो सत्तर का स्क्वायर। अब A square minus B square का आप सभी ने फार्मूला पढ़ा है। इसका फार्मूला होता है ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो एक कोष्टक में जोड़ते एक में घटाते, तो इनको दोनों को आपस में एक बार जोड़ेंगे और एक बार घटाएंगे। पाई का मान रख देंगे बाईस बटे सात, बाईस बटे सात। ये जो हो जाएगा, इसको जब इसमें जोड़ेंगे तो अस्सी और सत्तर हो जाएंगे एक सौ पचास दशमलव पाँच। अस्सी में सत्तर जब घटाएंगे, क्योंकि एक में दोनों को जोड़ना है एक में घटाना है, तो अस्सी दशमलव पाँच में जब सत्तर घटाएंगे तो आएगा दस दशमलव पाँच। सात से इसमें भाग देंगे, सात एकम सात बचेंगे तीन, तीन इसको दिया पैंतीस, सात पना पैंतीस, एक दशमलव पाँच आ गया। इनका आपस में गुणा करेंगे, बाईस पंचे एक सौ दस, एक सौ दस की कितने हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे। हासिल लगा ग्यारह, बाईस का जीरो में गुणा करेंगे जीरो आएगा, जीरो में ग्यारह जोड़ेंगे तो ग्यारह आएगा, एक लिख देंगे, हासिल लगा एक। बाईस पंचे एक सौ दस, एक सौ दस में एक जोड़ेंगे हो जाएगा एक सौ ग्यारह की एक, हासिल लगा ग्यारह। बाईस एकम बाईस, बाईस में ग्यारह जोड़ेंगे हो जाएगा तैंतीस। कितने अंक बाद दशमलव है, एक अंक बाद दशमलव, गुणा एक दशमलव पाँच। पंद्रह गुणा करेंगे जीरो में जीरो, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह एकम पंद्रह एक सोलह, पंद्रह तिया पैंतालीस की पाँच और एक हासिल छः, पंद्रह तिया पैंतालीस, पैंतालीस जो चार होंगे वो हो जाएंगे उनचास। एक और दो अंक बाद दशमलव, दो अंक बाद दशमलव हो गया तो आ गया उनचास सौ छाछठ दशमलव पाँच। और क्षेत्रफल का मात्रक होता है मीटर स्क्वायर, तो इसका यही आंसर आ जाएगा उनचास दशमलव डबल छः या six six point five metre square. यह इसका आंसर हो गया। इस प्रकार यह प्रश्न कंप्लीट हो गया। नोट कीजिए।